आप सबों को जय मसीह की। हम Pastor Devi Prasad Khatiwada, David COJC fellowship Bihar से। आप लोग कैसे हैं? प्रार्थना सहित आशा करता हूँ आप लोग भले और चंगे हैं। आइए आज हम लोग एक गर्भपात का विषय में सीखेंगे। गर्भपात जिसे अंग्रेजी में ABORTION कहा जाता है। जब हम लोग गर्भपात का बात करते हैं, बाइबल का दस आज्ञा में एक आज्ञा है, तू हत्या न करना। आप व्यवस्था विवरण का पांचवा अध्याय देखेंगे तो वहां पाएंगे तू हत्या नहीं करना। इसका मतलब हत्या करना पाप है, हम जानते हैं। लेकिन हत्या करना पाप है तो ग्लोबल न्यूज का अनुसार आज सारा संसार भर में एक हजार जन में पैंतीस प्रतिशत शादीशुदा औरतें गर्भपात करती है एक महीना में, आपको मालूम है। और छब्बीस प्रतिशत एक हजार में अनमैरिड लड़कियां गर्भपात करती है। एक महीना का ही आंकड़ा ग्लोबल न्यूज के आधार में। सोचें संसार किधर जा रहा है। आप और हम जो महादेश में रह रहे हैं, एशिया महादेश का बात करेंगे तो एक हजार में छत्तीस प्रतिशत एक महीना में गर्भपात होता है। ये एशिया महादेश का बात कर रहे हैं। यदि ऐसा है तो बाइबल क्या कहती है इस गर्भपात के विषय में? उत्पत्ति का पुस्तक नौ अध्याय छठा पद, बाइबल क्या कहती है? उत्पत्ति का पुस्तक नौ अध्याय छठा पद यहां बोलता है, जो कोई मनुष्य का लहू बहाएगा उसका लहू मनुष्य ही से बहाया जाएगा, क्योंकि परमेश्वर ने मनुष्यों को अपने ही स्वरूप के अनुसार बनाया है। हालेलुया। परमेश्वर का वचन कहता, मनुष्यों का लहू बहाने वाला का लहू मनुष्य ही बहाएगा। इसका मतलब यह श्राप है। जब हम लोग गर्भपात करते हैं या ABORTION करते हैं परिवार में, वह श्राप को हम अपना परिवार में, अपना जीवन में आमंत्रित कर रहे हैं। क्योंकि यहां बोलता लहू बहाने वाला इंसान को लहू ही बहाएगा, इंसान ही लहू बहाएगा, मीन्स एक श्राप के रूप में काम करेगा। फिर यही उत्पत्ति एक का सत्ताईस में प्रभु कहता, परमेश्वर का स्वरूप में आप और मुझे परमेश्वर ने रचा हुआ। जब हम इस स्वरूप में रचे हुए हैं परमेश्वर का अपना स्वरूप में, और उस स्वरूप को नष्ट करते हैं तो हम लोग परमेश्वर का विरोधी बन जाते हैं। मेरे प्रियो, जब हम लोग परमेश्वर का विरोधी बनते हैं तो आप सोचिए क्या होगा। लेकिन भजन संहिता, भजन संहिता में हम लोग पढ़ते हैं एक सौ उनतालीस का तेरह से सोलह तक, भजन संहिता वन थ्री नाइन का थर्टीन से सिक्सटीन तक, यहां ऐसा बोलता, मेरे मन का स्वामी तो तू ही है, तूने मुझे माता के गर्भ में रचा। मैं तेरा धन्यवाद करूंगा इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूं। तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूं। जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था, तब मेरी हड्डियां तुझसे छिपी न थी। तेरी आंखें ने मेरे बेडौल तत्व को देखा और मेरे सब अंगों को दिन दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरे पुस्तक में लिखे हुए थे। हालेलुया। परमेश्वर का वचन पढ़ाए और सुनाए प्रत्या प्रभु आप और मुझे आशीष दे। तेरहवां पद बोलता, तूने मुझे माता के गर्भ में रचा है। हमें माँ के गर्भ में रचने वाला ईश्वर वही परमेश्वर है, उसी ने आप और मुझे माँ के गर्भ में रचा है। चौदह पद बोलता, भयानक और अद्भुत रीति से मैं रचा गया हूँ। हालेलुया। तुझे मैं धन्यवाद करता हूँ प्रभु बोल के यहाँ बोलता, भयानक और अद्भुत रीति से मैं रचा गया हूँ प्रभु, इसलिए मैं तुझे धन्यवाद करता हूँ। सोचे, एक काला गाय हरा घास खाता या सूखा हुआ पुआल खाता, लेकिन उसका दूध हरा नहीं होता मेरे प्रियो, दूध उजाला होता है, उजाला दूध देती है। कैसे हम जानते नहीं, या तो सब लोग कहते हैं कि प्रकृति का नियम है। ऐसा ही पुरुष और महिला का संसर्ग के द्वारा एक सेल मां के गर्भ में जाता है और उसमें धीरे धीरे आकृति बनने शुरू हो जाते हैं। आंख, मुख, नाक, हाथ, पैर, हड्डी, मांस सभी भर जाता है और यह भयानक और अद्भुत रीति से होता है मेरे प्रियो। धीरे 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 एक बूंद धीरे धीरे देखिए कितना बड़ा आकृति में आता है, जिसे हम जब निकल जाता है, जिसे हम बेच भी नहीं सकते, खरीद भी नहीं सकते। ऐसा भयानक और अद्भुत रीति से बने हुए हैं आप और हम। सोचे, तब तो हम लोग इस चीजों को काहे नष्ट करेंगे। पंद्रह पद बोलता, तू मुझे शुरू से ही जानता था प्रभु, मां के गर्भ में रचने के आगे से ही जानता है परमेश्वर। इसलिए सोलह पद बोलता, तेरी आंखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा है। हालेलुया। सचमुच में परमेश्वर जानता है, उसमें से कुछ भी छिपा नहीं है मेरे प्रियो। इसलिए जब हम इसे नष्ट करते हैं तो हम पाप कर लेते हैं। अभी आपको मालूम है पाप का मजदूरी तो मृत्यु है, बल्कि रोमी का पुस्तक में बोलता है। यही भजन संहिता एक सौ सत्ताईस का तीन पद यदि आप पढ़ेंगे तो वहां आपको मिल जाता है। एक, एक सौ सत्ताईस, वन टू सेवन का तीन पद।
यहाँ बोलता गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है। हालेलुया। गर्भ का फल उसकी ओर से या परमेश्वर का ओर से प्रतिफल है। इसलिए <clears throat> कितने लोग <coughs> सॉरी कितने लोग बच्चा चाहते हैं, कितने लोग हुआ बच्चे को भी फेंक देते हैं। लेकिन एक बात आप पर मुझे जानना चाहिए, गर्भ का फल जो है ना, गर्भ में रहे हुए बच्चा वो परमेश्वर का ओर से है। यर्मिया की पुस्तक एक का पांच में बोलता, गर्भ में रचने से पहले से ही आप मुझे जानता था बोलता। परमेश्वर गर्भ में रचने का आगे ही आप पर मुझे जानता है। और हम लोग जो बच्चे को ABORTION कर रहे हैं वो बच्चा को भी प्रभु जानता है। इसलिए याकूब का पुस्तक चार का दो में बोलता, पहला लालसा होता है और वो नहीं मिलने के कारण हत्या आ जाता है। मीन श्राप में हम लोग पड़ जाते हैं गर्भपात करने के द्वारा। इसलिए परमेश्वर का नजर में ABORTION एक बड़ा, बहुत बड़ा पाप है मेरे प्रियो। परमेश्वर का नजर में ये ABORTION या गर्भपात बहुत बड़ा पाप है। अभी अधिकतर देशों में तो इसे कानूनी अधिकार भी मिल गया है। हमारा भारत में ही देखिए, बीस हफ्तों में होता था ABORTION, अभी बढ़ाकर चौबीस हफ्ते कर दिया है। सोचें, सात माह का बच्चा बच जाता है तो छह माह का बच्चा मारे तो क्या हत्या नहीं लगेगा? इसलिए ज-, उत्पत्ति का पुस्तक नौ का छह पद हम बोल रहे थे ना, मनुष्य का लहू बहाने वाला का लहू भी मनुष्य ही बगाएगा, बहाएगा। आप और हम तो पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन आप और हम पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन पुनरुत्थान में विश्वास करते हैं। यदि आप गर्भपात करा चुके हैं, पहले हो चुका है गर्भपात, चाहे जानी जानी है या अनजानी में, तो बाइबल कहती है ना, यदि तुम्हारा पाप काला धब्बा रंग के होने से भी श्वेत हिम का समान सफेद हो जाएगा। कब? जब आप और हम पछताप करेंगे मेरे प्रियो। जब आप पछताप करेंगे, आपको पछताप करना होगा, यीशु का लहू से आपको अपने आप को धोना होगा, प्रभु यीशु के ऊपर हम विश्वास करना होगा। प्रभु यीशु विश्वास योग्य है मेरे प्रियो। यदि आप वैसे पाप करेंगे तो भी आपको क्षमा करने के लिए योग्य है, क्योंकि अनजान में आपने किए। आपको अवश्य क्षमा करेंगे प्रभु। आपको प्रभु ऐसा पाप करने से रोके और, और आशीष दे। और क्यों हम लोग गर्भदा, गर्भपतन में या ABORTION का परिस्थिति में पहुंच जाते हैं, इसका बारे में आप मेरा, अ, व्यभिचार छोटा वीडियो व्यभिचार देखेंगे तो आप जानेंगे। इसलिए आप और मुझे ABORTION करना नहीं है। आज मसीह उद्धार पाए हुए लोग, परमेश्वर के नज़र में सृजे हुए लोग, हम लोग को ABORTION नहीं करना है। आपको हम इस छोटा सा वीडियो के द्वारा ये टिप्स देने चाहते हैं कि ABORTION पाप है, ABORTION एक श्राप है। इसलिए हम लोग ये पाप और श्राप दोनों से बचें और परमेश्वर का अनुग्रह में हम लोग आशीष पाएं। आप सबों।